Hello students, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे आज हम class 8 का chapter 8, cell, structure and function यानि आपके जो cell हैं, कोशिकाई हैं, उनका structure और function पढ़ने वाले हैं जो आपका ये chapter है, इसके अंदर हम start करते हैं आपका पहला question जिसके अंदर आपको क्या है? true-false करने हैं तो true-false के अंदर जो first question है आपका वो है unicellular organism have one cell body जो आपका unicellular होता है, unicellular यानि single cell जिनके अंदर होती है वो वाले जो organism हैं, उनके अंदर ये क्या कह रहा है? one have one cell body एक ही cell होती है उनकी body में, तो ये बिल्कुल true है आपका next ये कह रहा है muscles, cells are branched तो ये कह रहा है कि आपके जो muscle cell होती है, यांई आपके जो बाजुओं की muscles, बाजु की या body में जहां भी muscles हैं, वो جो cell होती हैं क्या वो branch होती हैं? तो नहीं तो इसलिए ये आपका जो answer हो जाएगा, इसका वो false हो जाएगा नेक्स्ट ये कह रहा है the basic living unit of an organism is an organ क्या किसी जीवित जीव के जो organism है उसकी जो unit होती है basic unit क्या वो organ होती है तो आप सभी ने बहुत अच्छे से chapter में पढ़ा है कि basic unit क्या होती है किसी भी living being की style होती है तो यहाँ पर इसका answer false हो जाएगा तो next है आपका amoeba has irregular shape तो बिल्कुल amoeba की कोई shape नहीं होती वो किसी भी shape में आपको मिल सकता है तो यह आपका answer true हो गया है next है आपका make a sketch of the human nervous system आपको human का जो nervous, sorry nervous cell है उसका structure बनाना है what function do nervous cells perform तो आपका जो nervous cell है मतलब आपका nervous cell है वो क्या काम करता है यह भी इनोंने पूछा है तो सबसे पहले nervous cell का diagram देख लेते हैं तो यह है आपका nervous cell का diagram इसको आपको बनाना है इसके अंदर जो parts है आपको वो वो बताने है जैंसे कि यहाँ पर आप mid के अंदर जो blue color में दिख रहा है वो nucleus है फिर cell body आपको दिख रही है जिसे soma बोला गया है फिर dendrain है और उसके बाद last में axon है यह बीच वाले नाम को आप skip कर सकते हैं next आपका जो है वो है function of nervous cell आपके जो nervous cell है वो message को लेकर जाती है आपके sense organ से अब पहली बात तो यह sense organ क्या होती है तो आपके body के अंदर sense organs जो है वो eyes है, nose है, tongue है, ear है और skin है तो जितने भी sense organs है उनी से message लेकर कहा लेकर जाती है send to the brain हमारे mind के पास लेकर जाती है दिमाग के पास लेकर जाती है next जो आपका question है point है वो है the nervous cell take message from brain and send to the body part उसके बाद जो nervous cell है वो क्या करती है दिमाग से message लेती है और उसको हमारी body part तक पहुँचा देती है throw nervous cells brain control all the body parts nervous cell के द्वारा या जरिये हमारे जो brain है वो हमारी पूरी body को क्या करता है control करता है body parts को next question है write short note on the following पहला तो है cytoplasm दूसरा है आपका nucleus of a cell तो cytoplasm हम पढ़ते हैं cytoplasm आप सभी ने chapter के अंदर पढ़ा होगा पहला definition देख लेते हैं cytoplasm के definition क्या है cytoplasm is a fluid that fills the cell and occur between the plasma membrane and the nervous आपका cytoplasm होता है वो एक तरह का liquid होता है चिप चिप का liquid होता है ये थोड़ा jelly type में और उसके बाद ये कहां मिलता है आपका जो plasma membrane है और nucleus है उसके बीच में मिलता है आपको next है आपका इसमें cell organs such as mitochond या ribosome Golgi body etc जितने भी आपके ठीक है वो सभी कहां मिलते हैं आपके are suspended in the cytoplasm वो सभी कहां मिलेंगे आपके cytoplasm के अंदर मिलेंगे means plasma membrane और nuclear जो है उसके बीच में आपका cytoplasm liquid जैली टाइप में एक liquid fluid होता है जो भरा होता है उस liquid fluid के अंदर आपका mitochondria, ribosome और Golgi body इसके अलावा अलावा बहुत सारी चीज़े आपकी जो होती हैं वो फिल होती हैं जितने भी आपके यहाँ पर organs मुझूद हैं next है आपका nucleus of a cell तो एक cell का nucleus है उसके बारे में बताना है the nucleus is a spherical shape generally present at the center of the cell यह क्या होता है spherical shape में होता है और center में present होता है जादा तर आपकी cells के अंदर nucleus is separated from the cytoplasm by a membrane आपका जो nucleus है वो separate कर दिया जाता है membrane से किसके द्वारा cytoplasm के द्वारा जो उसके बीच में भरा होता है तो called the nuclear membrane आपका जो nuclear membrane means आपका nucleus है उसके और भार का जो cytoplasm उसके बीच में एक membrane होती है जिसको nuclear membrane बोला जाता है next आपका इसमें बोल रहा है nucleus control all the activity of cell जो nucleus होता है जो उसका middle part होता है वो पूरे के पूरी activity को control करता है आपकी एक cell यानि कोशिका की nucleus contain thread like structures called chromosome nucleus के अंदर, nucleus के पास क्या होते हैं? thread यानि धागिल जैसी सनरचनाई पाई जाती हैं जिनको आप chromosome कहते हैं chromosome क्या होता है? chromosome carry genes and help in inheritance और transfer of characters from the parents to the offspring means जो chromosome होते हैं वो क्या करते हैं? carry करते हैं किने genes को? और genes क्या करते हैं? हमें help करते हैं किस चीज में? आपके जो parents हैं उनके जो गुण हैं उनके जो प्रभाव हैं उन सभी को new springs पर ले जाने में new springs यानि new born babies में ठीक है? तो आपके जो parents के गुण हैं उनको एक नवजात बच्चे के अंदर ले के जाते हैं कौन chromosome next question है आपका question number 4 which part of the cell contain organelles? तो आपका जो कौन सा part है जो organs लेता है मिनलब contain करता है जिसके अंदर होते हैं तो वो cytoplasm है कौन-कौन से organs contain करता है वो mitochondria हो गया ribosome हो गया और बहुत सारे ऐसे है golgi body हो गया या फिर आप उसके अंदर endoplasmic reticulum है बहुत सारी चीजें आपको वहां मिल जाएंगी next है make sketch of animal cell and plant cell और उसके बाद आपको state 3 different between them इनके बीच में 3 different बताने difference मैंने यहाँ आप लोगों को बताये हुए है जैसे कि आपको दिख रहा है cell wall is absent in animal cells तो cell wall क्या होता है बच्चो जो आपका cell है cell के बाहर एक cell membrane होता है और cell membrane की outer जो layer होती है उसको cell wall कहा जाता है तो animals में cell wall present नहीं होती बलकि plants में होती है जो आपको पेड के बाहर खुर्दरा पार्ट तिखाई देता है वो आपका होता है cell wall तो cell wall सिरफ plant cell में present होती है और animal cell में वो absent होती है next difference क्या है plastic are absent in animal cells and plastic are present in plant cell plastics जो होता है वो आपके जो plant cell होता है उसके अंदर होते हैं लेकिन animal cells में नहीं होते अब plastic का काम क्या है बाई plastic का काम होता है plants को color देना मतलब green color होना और वो अलग अलग जो color होते हैं plants के वो plast की वज़े से होते है तो आपको पता है जानवरों में तो ऐसा नहीं होता कि हरा color होगा या कोई color होगा और नहीं वो photosynthesis करते हैं तो photosynthesis के लिए plastic की जर्थ पढ़ती है जो कि plants में ही होगा next है an animal cell has usually no vacuum only some animal cells have small vacuums जो vacuums होते हैं आपके जिसके अंदर खाना पच्छाता है आपका amoeba तो वही बात हो रही है कि जो animal cells हैं उनके अंदर vacuums नहीं होते जबकि plant cell के अंदर एक large vacuum होता है बहुत बड़ा यह आप structure को देखकर समझ जाओगे आप यहाँ पर जैसे कि structure देख पारे हो यह जिसके अंदर बहुत बड़ा vacuum है यह आपका a वाला plant cell है and b वाला आपका जो है animal cell है आप यहाँ देख पारे हो कि बहार की जो line आपको दिखाई दे रही है वो है cell membrane लेकिन जो outermost है वो cell wall है आपकी plant cell के अंदर बीच में यह vacuum आपको दिखाई दे रहे हैं nucleus आपको दिखाई दे रहा है कि जो animal cell है उसके अंदर center में है जबकि plant cell में वो एक side में है फिर आपका जो यह liquid है यह है आपका cytoplasm और आपका जो plant cell है उसके अंदर chloroplast भी आपको मिलता है जो यह green-green pigment आपको दिख रहे हैं यह आपके है chloroplast तो I hope कि यह diagram आपको समझ में आगया होगा और बहुत easy diagram यह आपके लिए है next आपका जो question है वो है state the difference between eukaryotic and prokaryotic cell आपको eukaryotic and prokaryotic cells के अंदर difference बताना है यानि अंतर बताना है तो prokaryotic cells कौन सी होती हैं वो देख लेते हैं the cells having nucleus material without nuclear membrane मतलब ऐसे जीव या ऐसे cell जिनके अंदर जो nucleus material होता है वो बिना nuclear membrane के होगा मतलब जो उनका nuclear होगा उसके उपर कोई nuclear membrane ही नहीं होगी उन्हें कहते हैं prokaryotic cells the organism which these kind of cells are called prokaryotic cells मतलब जिसके nucleus पे कोई covering नहीं है कोई membrane नहीं है वो आपकी क्या होगी nucleus membrane होगी ठीक है sorry prokaryotic cells होगी और इसके example है आपके bacteria and blue green algae बात करते हैं eukaryotic cells की eukaryotic cells वो होती है जिन the cells having well organized nucleus with a nuclear membrane are called eukaryotic cells आपके जो eukaryotic cells होगे है उनके अंदर जो nucleus होता है well defined होता है और उनके बाहर एक covering होती है जिसे आप nucleus membrane कहेंगे the organism with these kind of cells are called eukaryotic cells या eukaryotes कहेंगे उनको तो इसके अंदर आप अपने आपको रख सकते हैं animals इसके अंदर आते हैं plants इसके अंदर आते हैं तो all other organisms that there than bacteria and blue green algae बाकि सारे ही eukaryotic हैं मतलब bacteria और blue green algae को छोड़ कर बाकि जितने बच गए वो सभी आपके क्या हैं eukaryotic cells है plant, animal, fungi, amoeba, etc. इंसान सभी इसमें आ गए next आपका 7th question है जो की है where are chromosome found in our cell जो chromosome है वो कहां मिलता है state their function और इसका जो काम है वो भी बताना है तो जो आपका chromosome है अभी आपने उपर पढ़ा कि chromosome क्या होता है thread light structure होता है तो उसी के बारे में बात करना है chromosome are found in nucleus of the cell जो chromosome होते हैं वो मिलते हैं हमारे जो nucleus होता है cell का उसके पास chromosome carry genes and help in inheritance or transfer of characters from the parents to the offspring जो chromosome होता है उसका काम क्या होता है कि जो माता पिता है उनसे genes carry करता है और help करता है inheritance और जो transfer करता है उनके जो गुण है characters है उनको एक नए जो बच्चा पैदा हो रहा है या जो new spring पैदा हो रही है means नई परजाती जो बन रही है उसके अंदर next question है आपका cells are the basic structure unit of life living organism explain इस statement को explain करना है कि जो cell है वो basic structure है unit का living organism के अंदर तो इसको explain कैसे करेंगे आप different cells combine to form tissues अलग-अलग cells से आपका एक tissue बनता है टिशू combine to form organism और tissue के मिलने से आपका एक organ बनता है similarly organ combine to form a body और जितने ज़्यादा organ एक साथ मिलेंगे वह एक body बनाएगा therefore cells are called the basic unit या basic structure unit of every living organ आपको पता है क्या हो रहा है cell से tissue बन रहा है tissue से organ बन रहा है और organ से body बन रहा है तो सबसे main चीज क्या होई cell होई तो इसलिए इसे basic structure यानि नीव कहा जाता है किसी भी body का cell को next question है आपका explain why chloroplasts are found only in plant cells जो chloroplast होता है वो सरफ plant cell में क्यों मिलता है by chloroplast होता है green color का लवन मतलब green हरित plant के अंदर पाए जाते है green लवक उसको बोला जाता है तो chloroplast carry chlorophyll जो कि एक हरा liquid होता है which synthesized food जो कि क्या करता है खाने को पचाता है इन बनाता है या पचाता है दो नोई चीज बोल सकते हो in plants by the process of photosynthesis जो प्रकास अंसलेशन होता है उस process के अंदर वो क्या करता है खाने को बनाता है no photosynthesis occurring animals जो photosynthesis यानि प्रकास अंसलेशन की क्रिया होती है वो जानवरों में नहीं होती so animals do not contain chloroplast इसी लिए जो जानवर होते हैं वो chloroplast contain नहीं करते हैं मतलब carry नहीं करते हैं और plants के अंदर ही जो है आपका chloroplast यानि chlorophyll पाया जाता है so यही था आपका पूरा chapter I hope कि आपको question answer बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे chapter बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे so please do like, share and subscribe my channel take care, have a great day